The Food Diary of सुरेखा में मैं सुरेखा आप सबों का तहे दिल से स्वागत करती हूँ सर्दियों का मौसम हो और गाजर का हलवा ना बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता तो चलिए आज बनाते हैं गाजर का हलवा मेरे स्टाइल में गाजर हलवा बनाने के लिए मैंने एक किलो गाजर लिये हैं उसे अच्छी तरह से धूलिया है छीन लिया है और कदुकस कर लिया है घी, काजो और बादाम, इलाइची पाउडर, काजो बादाम पिस्ते की कत्रने, दो मिल्क पाउडर के पैकेट चीनी, आप चीनी अपने मिठास के अनुसार कम ज्यादा ले सकते हैं साथ में ही आधा लीटर दूद गैस को मैंने ओन कर लिया है अब उसमें दो चम्मज घी डाल रही है अब मैं कद्दुकस किये हुए सभी गाजर को घी में डाल दे रही है अब इसे पांच से छे मिनट तक घी में अच्छी तरह से भून ले पांच से मिनट हो गया है इसको मिक्स करके अब मैं इसमें दूद डाल रही हूँ दूद रिड्यूस होने में 20 से 25 मिनट लगेंगे तब तक इसे मैं धीमी आज पर अच्छी तरह पका लेती हूँ दूद रिड्यूस हो गया है अब मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ चीनी डालने के बाद अच्छी तरह मिला ले और 10 मिनट और पका ले चीनी घुल जाने के बाद अब मैं मिल्क पॉडर के दोनों सैशे डाल दे रही हूं अब मिल्क पाउडर को अच्छी तरह से मिला ले इलाइची पाउडर अब मैं इसमें काजू और बादाम के टुकडों को डाल दे रही हूं अब दो चम्मच उपर से घी डाल दे घी डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिला ले और हो गया गाजर का हलवा तयार उपर से थोड़े काजू, पिस्ता और बादाम की कत्रने डाल दे बिना खोया डाले, देखिए कितना बढ़ी अगाजर का हलवा बनकर तयार है तो आप भी इसे जरूर बनाएंगे ना तो इसी तरह मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजेगा ताकि आपको हमारी अगली रेसिपी की नोटिफिकेशन मिलती रहे तो मिलते हैं अगली रेसिपी में तब तक के लिए बाब बाई